नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Oliveboard एसएससी एग्जाम में। उम्मीद करता हूं कि मैं लाइव हो गया हूं और आप मेरी आवाज़ जो है वो सुन पा रहे होंगे। तो आज आपका Current Affairs आ रहा है, कल Current Affairs नहीं आ पाया था because आपको पता है कि जो आजकल मैं कुछ हेल्थ इश्यूज से जूझ रहा हूँ, मतलब लगभग दो महीने हो गए हैं मुझे इन हेल्थ इश्यूज से जूझते हुए, मेरी आंख में प्रॉब्लम चल रहा है और उस वजह से थोड़ा सा स्क्रीन टाइम जो है थोड़ा सा क्या डॉक्टर ने एकदम स्ट्रिक्टली मना कर दिया कि भाई आप स्क्रीन पर कोई भी समय ना गुजारें। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कम से कम समय मैं लैपटॉप या मोबाइल स्क्रीन को देखूँ और आप सभी इस बात को समझ सकते हैं। लेकिन Current Affairs इतना ज़्यादा मुझे प्यार है कि अगर ये Current Affairs लेकर नहीं आता हूँ तो मुझे अजीब सी बेचैनी होती है। तो फिलहाल आप सभी से गुजारिश है कि रीजनिंग बाय राहुल मिश्रा के नाम से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए कि बाई चांस मान लीजिए कभी मैं क्लास नहीं ले पाया तो आपको कम से कम यहाँ पर बता तो सकता हूँ कि भाई आज मैं क्लास नहीं ले पा रहा हूँ, क्या परेशानी है, तो वो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। आइए देख लेते हैं आज के हमारे हेडलाइंस क्या हैं। आज के हेडलाइंस में कल वाली Current Affairs शामिल है तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। कल वाले Current Affairs भी आज हम लोग कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। तो आठ फरवरी को मनाया गया है सेफर इंटरनेट डे। आरपीएफ कर्मियों को दिया गया जीवन रक्षा पदक पुरस्कार। रेलवे सुरक्षा बल ने मानव तस्करी को रोकने के लिए ऑपरेशन आहट शुरू किया। डॉक्टर उन्नी कृष्णन नायर को विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स में गौतम अडानी ने आपके मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ दिया है और एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। कर्नाटक सरकार ने अबव्वा art of self defence training कार्यक्रम शुरू किया, ऐसा करने वाला पहला राज्य है। इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 जारी की गई है, जिसमें बताया गया कि भाई पत्रकारों पर जो हमले हो रहे हैं वो बहुत ज्यादा है। आठ से 10 फरवरी 2022 तक आयोजित किया जा रहा है इंडिया टेलीकॉम 2022, टीईपीसी द्वारा जारी किया जाता है, टेलीकॉम इक्विपमेंट्स कॉरपोरेशन लिमिटेड द्वारा। पश्चिमी घाट में खोजी गई छिपकली की एक नई प्रजाति। दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे ब्लू गुलमर्ग में खोला गया है। जम्मू कश्मीर राष्ट्रीय एकल खिड़की प्रणाली यानी कि नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम से जुड़ने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बना। और चौरानवे एकेडमी अवार्ड्स यानी कि ऑस्कर में भारत की तरफ से नॉमिनेशन में गई है writing with fire documentary category में। इसरो 14 फरवरी को पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero four को लॉन्च करने वाला है। 2022 का पहला मिशन होगा इसरो का। आईआईटी शोधकर्ताओं ने कम लागत पर समुद्री जल को बना दिया है पीने योग्य। भारत सेल्सफोर्स वैश्विक डिजिटल कौशल सूचकांक में एकदम शीर्ष पर आया है। बहुत दिनों बाद कोई इंडेक्स ऐसा आया है जिसमें भारत टॉप पर है। महाभारत में भीम का किरदार निभाने वाले प्रवीण कुमार सोबती का भी हाल ही में निधन हो गया।
जो कमजोर होते हैं वही किस्मत को रोते हैं, जिसे उगना होता है वह पत्थर का सीना चीर कर भी उगता है। अक्सर हमारे जीवन में होता है, वजह होती है। आप कहोगे सर आप भी तो वजह देते हो, जब Current Affairs नहीं लेकर के आते हो तो बोलते हो कि आंख खराब है। या देखो, हेल्थ से बड़ी कोई चीज़ नहीं है और अभी मुझे बहुत जीना है, बहुत जीना है तो इन्हीं अंगों के सहारे जीना। अगर उनमें से एक भी ऑर्गन मेरा डैमेज हुआ तो मज़ा नहीं आएगा ना जीने में। तो मैं चाहता हूँ मैं ये करूँ। फिलहाल आज का जो मोटिवेशनल कोट है वो आपको ये समझाने के लिए है। अक्सर हमारा जो दिमाग होता है, हमारा जो शरीर होता है, वो हमेशा बहाने ढूंढता है। आपने अक्सर लोगों को कहते हुए सुना होगा कि मैं ट्वेल्थ में बीमार हो गया था इसलिए मेरे परसेंटेज सही नहीं है, अदरवाइज मैं तो एकदम फोड़ देता, टॉप कर लेता। तो ईमानदारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ईमानदारी का मतलब ये है कि आप लोगों से झूठ बोल लीजिए चल जाएगा, आप मम्मी पापा से झूठ बोल लीजिए वो भी एक बार चल जाएगा, लेकिन अपने आप से कभी झूठ मत बोलिए। आप अपनी आकलन को हमेशा सही रखिए। आकलन को सही रखने का मतलब यह है कि आप ये मान के चलिए कि आप अपने आप को सेल्फ एनालाइज करते रहिए। अगर आप अपने आप को सेल्फ एनालाइज नहीं करेंगे, एक अलग ही कॉन्फिडेंस लेवल पे रहेंगे, एक अलग ही दुनिया में रहेंगे, सपनों की दुनिया में रहेंगे, तो जब रियलाइज होगा ना तब तक बहुत देर हो चुके होगे। और आप जिस समय पर हैं, जो समय आपका इस समय चल रहा है, वो सबसे विशिष्ट समय होता है। इसमें क्या होता है, ये आपके चोट खाने का समय है, आपको लगातार चोटें पड़ रही हैं, लेकिन जब हम मूर्ति बन के निकलेंगे ना तो पूजे जाएंगे। तो फिलहाल चलते हैं प्रीवियस डे रिवीजन की तरफ, यानी कि कल परसों हमने क्या पढ़ा था। परसों पहला क्वेश्चन ये था कि हाल ही में किस देश ने पहली बार अफ्रीका कप ऑफ नेशंस को जीता है। तो अफ्रीका कप ऑफ नेशंस जो पहला जिसने जीता है वो पहली बार किसने जीता है? सेनेगल ने जीता है। किसने जीता है? सेनेगल ने जीता है। अच्छा, सेनेगल ने किसको हराया था? इजिप्ट को हरा करके ये कप जीता है। विदेश मंत्रालय ने नीदरलैंड में भारत की नई राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो रीनत संधू नीदरलैंड में भारत की नई राजदूत के रूप में नियुक्त की गई है। नीदरलैंड में भारत की नई राजदूत के रूप में कौन नियुक्त किया गया है? रीनत संधू। आगे, भारत ने फाइनल में किस देश को हराकर अंडर 19 विश्व कप जीत लिया है? तो भारत ने फाइनल में इंग्लैंड को हराकर अंडर 19 का विश्व कप जीत लिया है। कहां पे हुआ था? एंटीगुआ में। भारतीय टीम 1000 वनडे मैच खेलने वाली दुनिया की पहली टीम बनी है। ये 1000वां मैच भारत ने किसके खिलाफ खेला? ये 1000वां मैच भारत ने वेस्ट इंडीज के खिलाफ खेला और 6 विकेट से जीत यहां पर हासिल की थी। फरवरी 2022 में कोविड 19 के विरुद्ध डीएनए वैक्सीन लगाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया? तो दुनिया का जो पहला देश बन गया है कोविड 19 के डीएनए वैक्सीन जो है वो किसने डेवलप की है? जाइडस कैडिला ने। उस वैक्सीन का नाम क्या रखा है? जाइकोवीडी। और बच्चों को ये वैक्सीन लगाई जाएगी। तो डीएनए पे आधारित भारत की पहली वैक्सीन और दुनिया में पहली वैक्सीन है जो नीडल लेस भारत में पहली वैक्सीन है, मतलब ये सुई से नहीं लगेगी, ये जैब से लगेगी।
हाल ही में केंद्र ने मध्य प्रदेश में किन शहरों के नाम बदलने की घोषणा की है? तो होशंगाबाद नर्मदापुरम हो जाएगा और बाबई जो है वो माखन नगर हो जाएगा, शिवपुरी का कुंडेश्वर धाम हो जाएगा। तो तीनों के नाम जो है वो बदल दिए जाएंगे। इन तीनों के नाम कहाँ पे बदले जा रहे हैं? मध्य प्रदेश में बदले जा रहे हैं। ठीक है, आगे विकलांग व्यक्तियों के लिए भारत का पहला एआई आधारित जॉब प्लेटफॉर्म किसने विकसित किया है? तो विकलांग व्यक्तियों के लिए एआई आधारित भारत का पहला जॉब प्लेटफॉर्म जो है वो आईआईटी हैदराबाद ने विकसित किया है। किसने विकसित किया है? आईआईटी हैदराबाद। भारत में पहली सीजन शैली पुस्तक द क्लास ऑफ 2006 किसने लिखी है? ये पुस्तक आकाश कंसल ने लिखी है। ये पुस्तक उनके बीटेक वाले जीवन पर आधारित है, इंजीनियरिंग के दिनों पर आधारित है। सात फरवरी को शिक्षा मंत्रालय ने जेएनयू की पहली महिला कुलपति के रूप में किसे नियुक्त किया है ना? बवाल हो गया था इनके लिए तो। शांति श्री धुलीपुडी, शांति श्री धुलीपुडी जो है वो पहली महिला कुलपति के रूप में नियुक्त हो गई है। सांसद आदर्श ग्राम योजना के तहत देश भर में किस गांव ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो ये है तेलंग, तेलंगाना का वेलमपल्ली, तेलंगाना का वेलमपल्ली, हाँ तेलंगाना का वेलमपल्ली जो है, वेलमपल्ली ये गांव पहला है। ठीक है, फरवरी 2022 में टाटा ओपन महाराष्ट्र युगल का खिताब किसने जीता है? तो ए और बी दोनों, रोहन बोपन्ना और आर रामानाथन की जोड़ी ने आपका महाराष्ट्र का युगल खिताब जीत लिया। आगे सात फरवरी 2022 को उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? तो अक्षय कुमार जी को उत्तराखंड का ब्रांड एम्बेसडर अभी हाल ही में नियुक्त किया गया है। अब बारी है आज के Current Affairs करने की। आज के Current Affairs में सबसे पहली जानकारी है 2022 के लिए सुरक्षित इंटरनेट दिवस कब मनाया जाता है? तो 2022 के लिए जो सुरक्षित इंटरनेट दिवस है वो 8 फरवरी को मनाया गया है। सर ये प्रश्न ऐसा क्यों पूछा जा रहा है कि 2022 के लिए ये डायरेक्ट क्यों नहीं पूछा गया कि सुरक्षित इंटरनेट दिवस कब मनाया जाता है? तो वो इसलिए क्योंकि जो सुरक्षित इंटरनेट दिवस है ये हर साल फरवरी माह के फरवरी माह के दूसरे सप्ताह के दूसरे दिन मनाया जाता है। बड़ा अजीबोगरीब है, दूसरे सप्ताह के दूसरे दिन मनाया जाता है। दूसरे सप्ताह के कब मनाया जाता है? दूसरे दिन मनाया जाता है। तो इस बार दूसरा सप्ताह का जो दूसरा दिन पड़ा वो कब पड़ा? 8 फरवरी को पड़ा, है ना। तो राइट आंसर हमारा क्या होगा? 8 फरवरी को। और इसी दिन जो था वो टिम बर्नर्स ली ने आपका 1990 में वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किया था। कंप्यूटर वैज्ञानिक टिम बर्नर्स ली ने 1990 में वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किया था। इसीलिए मतलब इस फरवरी के महीने के इस, आ, उसको एक रिकग्निशन देने के लिए, मान्यता देने के लिए सुरक्षित इंटरनेट दिवस हर साल फरवरी के दूसरे सप्ताह के दूसरे दिन मनाया जाता है। 2022 के लिए 8 फरवरी को मनाया जा रहा है। इस बार इसकी थीम रहेगी together for a better internet, together for a better internet. इस बार इसकी थीम क्या रहेगी? Together for a better internet. ठीक है, आगे चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। आज न्यूज़ नंबर ज़्यादा है तो बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं करेंगे, आज सिर्फ न्यूज़ देख लीजिए, बाकी हम लोग दो तीन दिन में फिर इसको डिटेल में भी कर लेंगे, ठीक है। भारत ने राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति ने रेलवे सुरक्षा बल के लिए कितने कर्मियों के लिए जीवन रक्षा पदक पुरस्कार 2021 से सम्मानित करने की मंजूरी दी है? तो इस बार सात लोगों को ये पदक दिए जा रहे हैं। जीवन रक्षा पदक में तीन पदक होते हैं, एक होता है सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक, एक क्या होता है सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक, जी से जीवन, जीवन रक्षा पदक। एक होता है उत्तम जीवन रक्षा पदक, एक होता है उत्तम जीवन रक्षा पदक, और एक होता है आपका जीवन रक्षा पदक, ठीक है। तो ये जैसे आपने सुना होगा कि जो आरपीएफ होते हैं ना, रेलवे पुलिस के कर्मी होते हैं या अग्निशमन के जो आ, फायर फायर वाले होते हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, कभी कभी लोगों की जानें बचाते हैं। आपने देखा वो ट्रेन पे कुछ लोग कटते हुए जा रहे हैं, मतलब जा रहे हैं ट्रेन के आगे कूदने लगते हैं, आत्महत्या का प्रयास वगैरह करने लगते हैं, तो उनको बचाने वाले सुरक्षा कर्मियों को ये पुरस्कार दिया जाता है किसी की जान बचाने के लिए। सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक में एक नाम याद रखिएगा, ज्ञानचंद। वैसे आपको पूरा डिटेल याद रखने की आवश्यकता नहीं है, फिर भी पढ़ लेंगे तो अच्छा रहेगा कि ज्ञानचंद जो है इनको मरणोपरांत सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक दिया गया है। इस बार दो लोगों को सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक दिया गया है और उत्तम जीवन रक्षा पदक चार लोगों को दिया गया है, जीवन रक्षा पदक एक आदमी को दिया गया है। तो इस तरीके से ये सात लोग जो है सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक दिया गया है। ज्ञानचंद जो है एक महिला को बचाने के चक्कर में, मतलब एक महिला थी वो आत्महत्या करने जा रही थी, उसको उन्होंने ढकेला, लेकिन खुद ट्रेन की चपेट में आ गए थे, तो मरणोपरांत दिया गया है। तो ये वाला एटलीस्ट कम से कम याद रखिए। तो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स ने कितने लोगों को भारत के राष्ट्रपति द्वारा ये पदक दिए जाते हैं, कितने लोगों को दिए गए हैं? सात लोगों को दिए गए हैं। सर्वोत्तम जीवन रक्षा पदक में दो लाख रुपए दिए जाते हैं, उत्तम जीवन रक्षा पदक में डेढ़ लाख रुपए दिए जाते हैं, जबकि आपका जीवन रक्षा पदक में एक लाख रुपए दिया जाता है। कितनी श्रेणी में दिए जाते हैं? तीन। तो ये प्रश्न यही बन सकते हैं कि कितने लोगों को दिया गया, कितनी श्रेणी में दिए जाते हैं, क्यों दिए जाते हैं। दिए इसलिए जाते हैं क्योंकि लोगों की जान बचाने के लिए पुरस्कार दिए जाते हैं, ठीक है। आ जाए नहीं, हर फरवरी आठ फरवरी हर बार क्यों पड़ेगा, ठीक है। आगे चलते हैं। फरवरी माह का दूसरा सप्ताह, मतलब समझो जैसे मान लीजिए आपका पहला, जैसे फरवरी पड़ गई इस बार गुरुवार को, एक फरवरी आपकी गुरुवार को पड़ गई, ठीक है, तो ये पहला सप्ताह हो गया है ना, गुरु एक दो तीन चार। अब जो सोमवार आएगा वो दूसरा सप्ताह हो गया, तो दूसरे सप्ताह में यानी कि आपका फरवरी माह का एक तरह से समझ लीजिए दूसरे सप्ताह का जो दूसरा दिन होगा। कभी कभी फरवरी एक फरवरी सोमवार को भी पड़ेगी ना, ठीक है अभिषेक, अभी आपको बात समझ में आ गई भाई, एक फरवरी वाली सोमवार को पड़ गई तो डेट आगे पीछे खिसकेगी उस हिसाब से। तो फरवरी माह का दूसरा सप्ताह जो होगा, जैसे ये फरवरी माह का पहला सप्ताह कौन सा हो गया, गुरुवार वाला हो गया, ठीक है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं।
रेलवे सुरक्षा बल ने मानव तस्करी रोकने के लिए किस ऑपरेशन की शुरुआत की है? तो रेलवे सुरक्षा ने ऑपरेशन आहट की शुरुआत की है। देखिए होता क्या है कि जो बहुत ज्यादा तस्करी वगैरह कर रहे होते हैं ना, वो मोस्टली ट्रेन ट्रेन से ही ट्रेवल करते हैं, बच्चों को बिठा के रखते हैं, बांध के रखते हैं। तो ऐसे में जो आरपीएफ है वो थोड़ा सा नजर वगैरह बना के रखेगी, स्पेशल सर्च प्रोग्राम चलाया जाएगा। तो ये आहट है। हमारे देश में लगभग इक्कीस हजार ट्रेनें चलती हैं और उन इक्कीस हजार ट्रेनों को लेकर के चलता है। ट्रेन से एक बात याद आया, अभी हाल ही में एक हजारवीं रेल चलाई गई है, एक हजारवीं किसान रेल चलाई गई है, एक हजारवीं किसान रेल चलाई गई है। ये आपकी सेवादा या सवादा महाराष्ट्र से चलाई गई है, सवादा महाराष्ट्र से। आप मुझे ये बता दो कि ये एक हजारवीं किसान रेल सवादा महाराष्ट्र से कहां तक चलाई गई? सवादा महाराष्ट्र से कहां तक चलाई गई? सवादा महाराष्ट्र से ये चलाई गई है न्यू आदर्श नगर नई दिल्ली। इतना लिख दूं कम चल जाएगा, न्यू आदर्श नगर न्यू दिल्ली ना, नई दिल्ली के लिए चलाई। सवादा महाराष्ट्र से कहां तक चलाई गई है? न आदर्श नगर नई दिल्ली तक। अब बात करते हैं ऑपरेशन सर्द हवा। ऑपरेशन सर्द हवा अभी हाल ही में राजस्थान में चलाया गया। किसके द्वारा चलाया गया? भारतीय थल सेना द्वारा चलाया गया। ऑपरेशन गर्म हवा भी वो लोग चलाते हैं। इसके अलावा एक पश्चिमी लहर चलाया गया। पश्चिमी लहर कहां पे चलाया गया? ये नेव, नेवी द्वारा चलाया गया, पश्चिमी कोंकण तट पर पश्चिमी लहर। तो ये ऑपरेशन आहट किससे संबंधित है? रेलवे पुलिस बल से संबंधित है। रेलवे यानी रेलवे सुरक्षा बल से, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स से संबंधित है। ऑपरेशन कोल्ड एयर किससे संबंधित है? भारतीय थल सेना से संबंधित। कहां पे चलाया गया? राजस्थान में। ऑपरेशन वार्म एयर भी अभी आएगा, मतलब अभी गर्म हवा भी चलेगा, जब गर्मी आएगी तो गर्म हवा चलेगा। पश्चिमी लहर किससे ज्यादा चलाया गया? भारतीय नौसेना और कोस्ट गार्ड वाला, ठीक है। और ये कहां पे चलाया गया है? कोंकण के तट पर। रेलवे सुरक्षा बल ने मानव तस्करी रोकने के लिए ऑपरेशन आहट शुरू किया है। यह ऑपरेशन मुख्य रूप से तस्करों से महिलाओं और बच्चों को बचाने पर केंद्रित होगा। ये ऑपरेशन हर भारतीय रेल ट्रेन में चलाया जाएगा। भारतीय रेलवे कुल मिलाकर इक्कीस हजार ट्रेनों का संचालन करता है। आरपीएफ के अनुसार तस्करों के लिए रेलवे परिवहन ही सबसे विश्वसनीय माध्यम है और इसी के जरिए अगर हम उसको ट्रैक कर सकते हैं तो अगर हमें कहीं से भी सुराग वगैरह लग गया तो हम ये पता कर पाएंगे। तो आपको सिर्फ इतना इंपॉर्टेंट है कि रेलवे द्वारा कौन सा चलाया जा रहा है, रेलवे द्वारा आपका ऑपरेशन आहट चलाया जा रहा है, ये इंपॉर्टेंट है, बड़ा बड़ा अपॉइंटमेंट है ये। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र का जो नए निदेशक नियुक्त किए गए हैं, पहली बात तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र है कहां पर, ये याद रखिएगा। ये आपका 21 नवंबर 1963, 1963 में तिरुवनंतपुरम, कहां पर? तिरु तिरुवनंतपुरम, तिरु क्या हो रहा है यार, तिरु, हाँ सही, तिरुवनंतपुरम केरला में है, स्थापित है। कहां पर? केरला में। देखिए जी सतीश रेड्डी तो डीआरडीओ के हैं। जी सतीश रेड्डी किसके? डीआरडीओ को। डीआरडीओ ने अभी हाल ही में एक जनवरी को अपना स्थापना दिवस मनाया। कौन सा स्थापना दिवस मनाया? 64। डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है कि डीआरडीओ ने इस बार अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है। डीआरडीओ ने 1 जनवरी 2022 को अपना चौसठवां स्थापना दिवस मनाया। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना हुई थी। डीआरडीओ तो जी सतीश रेड्डी हो गए। अजीत कुमार मोहंती, ये बार्क के हैं। अजीत कुमार मोहंती किसके? बार्क के। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर ये कहां पर है? ये आपका मुंबई में है। अच्छा, डीआरडीओ कहां पर है? ये न्यू दिल्ली में। डीआरडीओ आपका न्यू दिल्ली में। एस सोमनाथन इसरो के हो गए। इसरो कहां पर है? बेंगलोर में है। इसरो की स्थापना कब हुई थी? इसरो की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई है, 1969 को हुई है, 1969 को हुई है। और एस उन्नी डॉक्टर एस उन्नी कृष्णन नायर ये आपके कहां पे हो गए? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के हो गए। तो ये वही चारों हो गए। डीआरडीओ की उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। बार्क जो है वो उन्नीस सौ चौवन में बना, बार्क 1954 में बना। ठीक, तो चारों के हो गए। देखो जी सतीश रेड्डी डीआरडीओ के हो गए, अजीत कुमार मोहंती बार्क के हो गए, मुंबई में है। एस सोमनाथ इसरो के हो गए, इसरो बेंगलोर में है। एस उन्नी कृष्णन नायर ये आपके विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के हो गए, ये तिरुवनंतपुरम केरला में। तो चारों याद रखिए। जी जी ठीक है सर। ज्यादा समय तक कैसे याद रखें? देखिए ज्यादा समय तक आप कुछ भी याद नहीं रख सकते, सवाल ही नहीं पैदा होता कि आप ज्यादा समय तक याद रख सकते हैं। दिमाग का फिनोमिना ऐसा होता ही नहीं है कि आप बहुत समय तक कोई चीज याद रख सकें। इवन आप फिल्में भी बहुत समय तक याद नहीं रख सकते। तो ज़्यादा समय तक याद करने का तरीका यही है कि आप चीज़ों को रिवाइज करते रहें रेगुलर इंटरवल पे, तभी ज़्यादा समय तक याद रहेगी। तो डॉक्टर एस उन्नीकृष्णन नायर को विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र का नया निदेशक नियुक्त किया गया है। वह एस सोमनाथ जी की जगह लेंगे। एस सोमनाथ कहाँ चले गए हैं? इसरो में हेड बन गए हैं, के सिवान जी की जगह ली है। उन्नीकृष्णन नायर वर्तमान में मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र के निदेशक हैं। और आपको बताएं, भारत के लॉन्च व्हीकल मैन के नाम से इनको कहा ना जाना जाता है, यानी कि भारत में जितने भी लॉन्च व्हीकल डेवलप किए हैं उनमें इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। यानी कि ये इस बात के एक्सपर्ट माने जाते हैं कि लॉन्चिंग के लिए एक्सपर्ट माने जाते हैं। अगली जानकारी, ब्लूमबर्ग बिलियनियर ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स में नवीनतम इंडेक्स अनुसार एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए हैं? गौतम अडानी। गौतम अडानी दसवें नंबर के विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति हैं according to Bloomberg. Elon Musk top पर हैं, एक नंबर पर चल रहे हैं, दो नंबर पर जेफ बेजोस चल रहे हैं और ग्यारहवें नंबर पर आपके मुकेश अंबानी पहुंच गए।
तो अडानी समूह के चेयरमैन गौतम अडानी एशिया के सबसे अमीर शख्स बन गए। उन्होंने मुकेश अंबानी को एक बार फिर पछाड़ दिया। ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स के अनुसार अडानी 8,850 करोड़ डॉलर यानी कि 6.61 लाख करोड़ रुपए, बाप रे, संपत्ति के साथ विश्व के 10वें सबसे अमीर व्यक्ति हैं। मुकेश अंबानी 8,790 करोड़ डॉलर यानी कि 6.56 लाख करोड़ रुपए की संपत्ति के साथ अडानी से एक स्थान नीचे हैं और वो 11वें सबसे अमीर व्यक्ति है। तो डायरेक्ट ये पूरा लिस्ट है, देख लो। एलन मस्क टॉप पर चल रहे हैं, 235 अरब डॉलर की संपत्ति है, वाओ। जेफ बेजोस जो है एक सौ तिरासी, यार इसमें से एक अरब मुझे दे दे बस, बाकी मुझे कुछ नहीं चाहिए। Bernard Arnault and family 168, Gautam Adani 88.5 and Mukesh Ambani 87.9। तो ये पूरा का पूरा लिस्ट है। 10वें नंबर पर गौतम अडानी, 11वें नंबर पर आपके मुकेश अंबानी। ये देखो यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर आ, ये है कर्नाटक के बसवराज बोम्मई जी। तो ये क्या कर रहे हैं, ये देखो कराटे हो रही है यहाँ पे। तो राज्य क्या करने वाला है, पचास हजार छात्राओं को आत्मरक्षा प्रशिक्षण कार्यक्रम देने वाला है। ये बहुत बढ़िया है, है ना। सोचो कि अगर कोई लड़की हो, उसको कोई लड़का परेशान करे और वो दे दो मुक्का किला मिला मिला के मजा ही आ जाए ना, वहां पर सीन क्रिएट हो जाए एकदम बढ़िया वाला, और फिर किसी लड़के की हिम्मत नहीं पड़ेगी बदतमीजी करने की। तो Obavva art of self defence training शुरू किया गया है ताकि जो स्कूल या मदरसों में पढ़ने वाली छात्राएं हैं उनको एनसीसी कैडेट के तौर पर डेवलप किया जाए और उनको यहाँ पर मार्शल आर्ट में ट्रेनिंग दी जाए। तो ये करने वाला जो पहला राज्य है वो कौन सा है, कर्नाटक। वो कौन है, कर्नाटक। ठीक है, तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, कर्नाटक। कर्नाटक सरकार ने स्कूलों और कॉलेजों में पचास हजार छात्राओं के लिए Abavva art of self defence training शुरू किया है। गृह विभाग को निर्देश दिया है कि वह महिलाओं को आत्मरक्षा में प्रशिक्षण करने के लिए पुलिस प्रशिक्षण स्कूलों को मतलब प्रयोग करे। आप महिलाओं को प्रशिक्षण दीजिए, कहां पर, पुलिस प्रशिक्षण स्कूलों में। कार्यक्रम का उद्देश्य पिछड़ा वर्ग और समाज कल्याण विभाग की छात्रावासों में छात्राओं को प्रशिक्षित करना है और पिछहत्तर अतिरिक्त एनसीसी इकाइयां शुरू करने की भी यहाँ पर बात की गई है। कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक अभी हाल ही में चर्चा में रहा था। इनोवे इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में कर्नाटक ने टॉप किया था। ये सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज है। अगर हम देखें तो जो हमने पढ़ाया उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज ये है कि कर्नाटक ने टॉप किया है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में। इसके अलावा एक और इंडेक्स है जिसमें कर्नाटक ने टॉप किया है, क्या आप बता सकते हैं? इस इंडेक्स में दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र, इस इंडेक्स में दूसरे नंबर पर कौन सा था, महाराष्ट्र। पहला, कर्नाटक गवर्नमेंट ने अभी हाल ही में एक परसेंट रिजर्वेशन की घोषणा कर दी है, यानी एक परसेंट जो है वो ट्रांसजेंडर को आरक्षण देना पड़ेगा पुलिस भर्तियों में। तो कर्नाटक जो है उसने एक परसेंट, ठीक है, कर्नाटक जो है उसने एक परसेंट रिजर्वेशन ट्रांसजेंडर को दिया है पुलिस और मालपे बीच दो है, ये कर्नाटक में है। इसको अभी हाल ही में nets and red flag safety के लिए रेड फ्लैग से प्रमाणित किया गया क्योंकि बहुत सेफ, सेफ बीच है। इसके अलावा हमारे पास भारत में कुल 10 बीच ऐसे हैं जिनको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन मिल चुका है। ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन अभी हाल ही में किसको मिला है? वो मिला है कोवलम और ईडन। कोवलम कहां पर है? कोवलम कहां पर है और ईडन कहां पर है? ईडन जो है ये आपका पुदुचेरी में है, कोवलम आपका तमिलनाडु में है। देखिए मैं इसलिए पूछता हूं ताकि आपको रिलेट कर पाए। आप कोवलम को तमिलनाडु से रिलेट करिए और ये आपका पुडुचेरी में है। ईडन जो है वो आपका पुडुचेरी में है। दोनों एक ही जगह है एक तरह से देखा जाए तो, कुछ अलग अलग है नहीं, ठीक है। हाँ, आगे कर्नाटक ने अभी हाल ही में कृषि संजीवनी वैन शुरू की है। वो इसलिए शुरू की थी क्योंकि मिट्टी और पानी की टेस्टिंग की जा सके। देश का पहला फ्लावर प्रोसेसिंग सेंटर, देश का पहला फ्लावर प्रोसेसिंग सेंटर यानी कि फूल प्रसंस्करण केंद्र, फूलों से उत्पाद बनाना यानी उनसे प्रोडक्ट बनाने के लिए स्कीम जो शुरू की गई है वो कर्नाटक में शुरू की गई है। कर्नाटक में ही एक जगह है मंड्या, मंड्या में 1600 टन जो है वो लिथियम रिजर्व होने की बातचीत मिली है। और कर्नाटक में एक नया जिला बना है विजयनगर। अब कर्नाटक में कुल कितने डिस्ट्रिक्ट हैं? 31 डिस्ट्रिक्ट है। लोकसभा में 28 सीटें हैं, राज्यसभा में 12 सीटें हैं। लोकसभा में कितनी सीटें हैं? 28, राज्यसभा में 12 और डिस्ट्रिक्ट 31। कैपिटल तो कर्नाटक की सभी को पता है बेंगलुरु है। वर्तमान समय में चीफ मिनिस्टर है बसवराज बोम्मई। टीसी गहलोत यानी थावरचंद गहलोत जो है वो गवर्नर है। इंडियन एलिफेंट जो है वो स्टेट एनिमल है। इंडियन रोलर स्टेट बर्ड है। इंडियन सैंडलवुड यानी चंदन जो है वो स्टेट ट्री है। और मुझे लगता है कर्नाटक से ही वो ये जो पुष्पा मूवी है कर्नाटक में बनी, एपी पे बनी, आंध्र प्रदेश पे बनी है। डोलू कुनिथा, सन्नाटास, परिजाता, डोडटास, यक्षगाना प्रमुख डांस फॉर्म है। स्टेट फ्लावर निम्फिया यानी कि लोटस, निम्फिया नीलम्बो, निम्फिया नीलम्बो वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। आगे चलते हैं। हाल ही में जारी इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 के अनुसार सबसे ज्यादा पत्रकार के हमले किस राज्य में हुए हैं? एक एक न्यूज मैंने डाली, देख, देखता हूं डाली कि नहीं डाली, नहीं डाली। देखो कल कल ही यार यहाँ लोकसभा के यानी राज्यसभा में कहीं पर सदन में बोला गया है, मैंने देखा गवर्नमेंट का एक स्टेटमेंट आया है कि जो आता है ना आपका क्या बोलने जा रहा था मैं, हाँ ये प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट जो आती है, प्लस फ्रीडम रिपोर्ट जो आती है, इंडेक्स में भारत का पोजीशन 142 दिया गया था ना। प्रेस इंडेक्स में भारत का रैंकिंग कितना दिया गया था? वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत का रैंकिंग 142 दिया था। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत का रैंकिंग कितना दिया गया था? 142 दिया गया था। तो इसको लेकर के वहां पर सवाल उठाए गए कि भाई सरकार जो है वो गलत काम कर रही है और पत्रकारों को मार रही है या इस तरह का कुछ कर रही है। तो जवाब आया कि भाई इस इंडेक्स को छोड़ दो, ये इंडेक्स बेकार है, इसमें डेटा बहुत कम है, ऐसा कल न्यूज में था। फिलहाल बात करते हैं तो 2021 के अनुसार सबसे ज्यादा पत्रकारों पर जो हमले हुए हैं वो कहां पर हुए हैं? वो जम्मू एंड कश्मीर में हुए। जम्मू एंड कश्मीर में लगभग 25 पत्रकारों के ऊपर हमले हुए हैं।
इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट, जिसे अभी हाल ही में rights and risk analysis group द्वारा जारी किया गया है, इस रिपोर्ट के मुताबिक तेरह मीडिया हाउस और अखबारों को निशाना बनाया गया, एक सौ आठ पत्रकारों पर हमला किया गया, छह पत्रकार मारे गए। सबसे ज्यादा पत्रकार हमले जो हैं वो जम्मू कश्मीर में, कहां पर हुए? जम्मू कश्मीर में। अच्छा, अभी एक पत्रकार थे अफगानिस्तान में, उनका डेथ हो गया था और उनको अभी हाल ही में रेडिंग अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। क्या पता था तो उनका पत, उन, उन पत्रकार का नाम क्या था? उस पत्रकार का नाम है दानिश सिद्दीकी। दानिश सिद्दीकी जो है वो अफगानिस्तान में रिपोर्टिंग कर रहे थे, वहां पर उनकी डेथ हो गई थी। तो जम्मू कश्मीर में पत्रकारों पर पच्चीस हमले हुए हैं, उसके बाद तेईस हमले जो है वो उत्तर प्रदेश में हुए हैं। यूपी के बाद मध्य प्रदेश सोलह, त्रिपुरा पंद्रह, दिल्ली आठ, बिहार छह और इस तरीके से यहां पर पत्रकारों पर हमले की बात की गई है। अगर हम बात करें प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया, भारत में जो सर्वोच्च संस्था प्रेस को लेकर के है वो है प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया यानी PCI. Press council of India की स्थापना चार जुलाई उन्नीस सौ छियासठ को हुई थी। चार जुलाई उन्नीस सौ प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की स्थापना चार जुलाई उन्नीस सौ छियासठ को की गई थी। इसके अलावा एक और होता है नेशनल प्रेस डे, राष्ट्रीय प्रेस दिवस, नेशनल प्रेस डे, राष्ट्रीय प्रेस दिवस। क्या आप बता सकते हैं कि राष्ट्रीय प्रेस दिवस हर साल कब होता है? नेशनल प्रेस डे हर साल आपका सोलह नवंबर को मनाया जाता है। कब मनाते हैं? सोलह नवंबर को। इसके अलावा एक होता है world press freedom day, world press freedom day, world press freedom day, world press freedom day ये कब मनाया जाता है? ये आपका तीन मई को मनाया जाता है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, ये है विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, स्वतंत्रता दिवस तीन मई को, और यह है नेशनल प्रेस डे यानी कि राष्ट्रीय प्रेस दिवस, ये सोलह नवंबर को मनाया जाता है। जबकि प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की स्थापना चार जुलाई उन्नीस सौ छियासठ को हुई थी। प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई थी? हाँ जी सर, पेगासस क्या है? देखिए पेगासस एक्चुअल में एक सॉफ्टवेयर है जो एंड्रॉयड पर काम करता है, और अगर आप इसे आप इसे एक, अब वर्तमान समय में एक तरह का वेपन बन चुका है। वेपन इसलिए क्योंकि अगर आप इसे किसी के फोन में डाल दें या किसी के फोन पे एक लिंक दे दें या उसके फोन पे एक मैसेज के जरिए भी इसे ट्रांसफर करते हैं तो उसे पता भी नहीं चलेगा और आप उसका पूरा फोन जो है वो एक्सेस कर पाएंगे। पूरा फोन एक्सेस करने का मतलब वो किससे बात कर रहा है, फोन में कौन सा वीडियो देख रहा है, फोन में किससे चैटिंग कर रहा है, किससे क्या, मतलब हर चीज, उसका ट्रांजैक्शन का पासवर्ड वासवर्ड सब हो सकता है। इसको इजराइल में डेवलप किया गया था। इसको इजराइल में क्या किया था, डेवलप किया गया था। बाद में क्या हुआ कि फिर ये काफी ज्यादा फेमस होने लगा, तो सरकार के साथ इन्होंने बॉन्डिंग कर ली और फिर केवल सरकार, इजराइल सरकार जिसको चाहती उसी को ही पेगासस जो है वो सॉफ्टवेयर दिया जाता है। ठीक है, हाँ जी, वो मतलब ऐसा है कि अगर मान लीजिए आपको पेगासस लेना है तो ये आपको सरकार से ही संपर्क करना पड़ेगा, इजराइल की सरकार से ही संपर्क करना पड़ेगा। बहुत महंगा सॉफ्टवेयर है, बहुत महंगा, और कई सारे देश जैसे भारत में भी ये बोला गया है कि बीजेपी ने शायद इसको खरीदा है और कई सारे लोगों के फोन पे ट्रांसमिट भी किया है। तो ये पूरा का पूरा डेटा मेंटेनेंस वही लोग करते हैं। ये पेगासस एक जासूसी सॉफ्टवेयर है, ये अगर किसी फोन में आ जाएगा तो उस फोन का पूरा एक्सेस ले सकते हैं, बस कुल मिला के ये। ठीक, आगे चलते हैं।
आगे चले, इंडिया टेलीकॉम 2022 एक विशेष अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एक्सपो का उद्घाटन किसने किया है? तो ये हमारे टेलीकॉम मिनिस्टर कौन है? अश्विनी वैष्णव। अश्विनी वैष्णव ने अभी हाल ही में केंद्रीय रेल संचार एवं इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संचार मंत्री अश्विनी वैष्णव ने इंडिया टेलीकॉम 2022 का एक विशेष उद्घाटन किया है। ये 8 से लेकर 10 फरवरी तक आयोजित किया जा रहा है। इसमें होना क्या वाला है, इसे टीईपीसी द्वारा चलाया जा रहा है। टीईपीसी यानी कि telecom equipment and services export promotion council. Bharat में कुछ साले कुछ कुछ बहुत सारे टेलीकॉम इक्विपमेंट बनते हैं या किसी और देश में बनते हैं, तो उनका एक एक्सपो यानी कि एक प्रदर्शनी टाइप की आयोजित की जा रही है कि ताकि आपको जिस तरह का सॉफ्टवेयर या जिस तरह का हार्डवेयर की जरूरत है वो आप यहाँ से ले सकें। टीईपीसी के जो वर्तमान समय में हेड है वो अभी हाल ही में बदल दिए गए। टीईपीसी के जो वर्तमान समय में हेड है वो है श्यामल घोष। वर्तमान समय में टीईपीसी यानी कि telecom equipment and services export promotion के जो हेड है वो श्यामल घोष है। हो सकता है डायरेक्ट आपसे पूछ ले, तो इसको जरूर याद रखिए। टीईपीसी के हेड कौन है वर्तमान समय में? श्यामल घोष जो है वो टीईपीसी के हेड है, ठीक है। हाँ, तो ये एक्सपो है, बस आपको याद रखना है ये कौन सा डिपार्टमेंट चला रहा है। अच्छा देखो, कभी कभी कुछ लोग कंफ्यूज जाते हैं कि सर ये जो आप पढ़ाते हो ये वाला, ये हेमी डैक्टाइल्स ईसाई किस प्रजाति का नाम है जिसे पश्चिमी घाट केरल में पहचाना गया है, ये केवल और केवल सिर्फ और सिर्फ यूपीएससी एस्पिरेंट्स और पीसीएस जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए होता है। और ये डायरेक्ट ऐसा पूछा जाता है कि ये किस, ये प्रजाति किस जानवर की है या फिर इसको कहां पर खोजा गया है। तो अभी हाल ही में पश्चिमी घाट पर हमें एक गीको यानी कि छिपकली की एक नई प्रजाति प्राप्त हुई है। ये भूरे रंग की छिपकली है, आप देख सकते हैं। छिपकली से मुझे बड़ा डर लगता है भाई। तो ये हेमीडेक्टाइल्स ईसाई नाम की एक प्रजाति है। ये कहां पर खोजी गई है? ये आपकी पश्चिमी घाट पर्वत पे खोजी गई है, ठीक है। लिजर्ड ही है छिपकली, गीको बोला जाता है। गीको उनको बोला जाता है, देखिए कुछ छिपकलियां होती हैं जो घरेलू होती हैं, जो दीवालों विवालों में रहती है, कुछ ऐसी होती हैं जो जमीन पे रहती हैं। तो जो जमीन पे रहने वाली छिपकली होती है उनको गीको बोला जाता है। तो शोधकर्ताओं ने एक टीम में पश्चिमी घाट केरल में अट्टापड्डी की पहाड़ी में एक नई छिपकली की प्रजाति पहचान की है। इसका नाम रखा गया है हेमीडेक्टाइल ईसाई। अच्छा, हेमीडेक्टाइल ईसाई कहां पर खोजी गई है? ये आपकी केरल में खोजी गई है। छिपकली का आकार आकार आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप 105 मिलीमीटर और ये हल्के भूरे रंग की होती है, तो जब आपको लिखना होता है तो बहुत कुछ लिखने के लिए हो सकता है। हाँ, इससे इंपॉर्टेंट एक अभी हाल ही में प्रजाति से जुड़ी, स्पीसीज से जुड़ी एक इंपॉर्टेंट न्यूज है कि अभी पनामा के जंगल में एक रेन फॉर्क खोजा गया था। किस पे खोजा गया था? पनामा के जंगल में एक मेढक खोजा गया था, छोटा सा मेढक। उस मेढक का नाम किस प्रसिद्ध व्यक्ति के नाम पर, उस मेढक का नाम किस प्रसिद्ध व्यक्ति के नाम पर रखा गया? नाम मैं बता दूं क्या? उस मेढक का नाम रखा गया है प्रिस्टामिंटिस, प्रिस्टामिंटिस ग्रेटा थनबर्ग। अब तो पता ही चल गया, अब तो पता ही चल गया कि किसके नाम पर रखा गया, प्रिस्टामिंटिस ग्रेटा थनबर्ग। ये जो है ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये आपके सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये एसएससी के लिए भी है, आरआरबी के लिए भी है, लेकिन ये जो है ये केवल और केवल जो सिविल सर्विसेज के लिए जा रहे हैं उनके लिए ही इंपॉर्टेंट है, बाहर के लोगों के लिए नहीं है, ठीक है। ग्रेटा थनबर्ग के नाम पर रखा गया, उसका नाम क्या रखा? प्रिस्टामिंटिस ग्रेटा थनबर्ग।
दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे कहां पे खोला गया? इग्लू तो आप सभी जानते हैं, बर्फ जो घर बनाए जाते हैं बर्फ को बना करके, बर्फ को जैसे ये आप देख पा रहे हैं, तो इसमें इग्लू कैफे में 40 लोग आप आराम आप बैठ सकते हैं, चाय वाय पीजिए जाके। ये कहां पर खोला गया? गुलमर्ग में खोला गया। विश्व का सबसे बड़ा इसलिए क्योंकि इस अभी तक जो सबसे बड़ा था वो स्विट्जरलैंड में था, अभी कहां पर हो गया? गुलमर्ग में हो गया। तो जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे खोला गया है। इसे स्नो ग्लू भी कहते हैं। ये पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र बन गया। ये सैंतीस दशमलव पांच फीट ऊंचा है और चवालीस दशमलव पांच फीट इसका डाया है। इससे पहले स्विट्जरलैंड में जो था वो सबसे बड़ा था, अभी हमारे पास हो गया सबसे बड़ा। तो सबसे बड़ा इग्लू कैफे कहां पर खोला गया है? गुलमर्ग में। जम्मू कश्मीर से एक और न्यूज है, राष्ट्रीय एकल खिलाड़ी प्रणाली से जोड़ने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया? तो देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश जो है वो जम्मू कश्मीर बना है। नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम ये क्या होता है? देखिए नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम, आपने एक नाम सुना होगा इन्वेस्ट इंडिया, नहीं सुना? चलो मैं बताता हूं। इन्वेस्ट इंडिया जो है ये भारत में एक ऐसी संस्था है जो लोगों को इन्वेस्ट करने के लिए प्रोत्साहित करती है। इन्वेस्ट करने का मतलब बाजार में पैसा डालने के लिए प्रोत्साहित करती है। इन्वेस्ट इंडिया को अभी हाल ही में अंकटाड द्वारा अंकटाड द्वारा अंकटाड द्वारा विश्व की सर्वश्रेष्ठ प्रमोशन एजेंसी का पुरस्कार मिला था, यानी कि innovation prices in, invest innovation prize से सम्मानित किया गया था। इन्वेस्ट इनोवेशन प्राइज से सम्मानित किया गया था। ये बड़ा प्राइज था जो इन्वेस्ट इंडिया जीत कर आई थी। इन्वेस्ट इंडिया द्वारा नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम चलाया जाता है ताकि कोई भी व्यक्ति जो भारत में इन्वेस्ट करना चाहे उसको ज्यादा हैसल फ्री ना हो, वो मतलब ज्यादा परेशानी ना हो, वो जहां से शेयर खरीदना चाहे वहां से खरीद ले, जहां से बेचना चाहे वहां पे बेच ले। तो इसमें हर राज्य को लिस्टिंग होनी पड़ती है। तो पहली बार जम्मू कश्मीर जो है वो इसमें लिस्ट हुआ है, यानी कि अब जम्मू कश्मीर के जो बासिंदे हैं, जम्मू कश्मीर में जो लोग रहते हैं, वो नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम से जुड़ गए हैं, वो भी अन्य राज्यों की तरीके स्टॉक में लेन देन कर सकेंगे। तो ये इन्वेस्ट इंडिया द्वारा शुरू किया गया, ठीक है। आ जाएगा। सर कल छुट्टी क्यों मारी थी? बेटा बीमार हूं यार। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने 8 फरवरी 2022 को कहा कि जम्मू कश्मीर राष्ट्रीय एकल खिड़की प्रणाली से जुड़ने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। और अगर देखो सच में देखो तो आज भी मैं छुट्टी वाले मोड में ही हूं, मैं बहुत ज्यादा डिटेल नहीं पढ़ पाया हूं इसकी, क्योंकि मुझे बस लगा कि न्यूज कवर कर लेते हैं। लैपटॉप स्क्रीन टाइम बिल्कुल रिड्यूस करना है मुझे, बिल्कुल मतलब जीरो कर देना, फोन मुझे देखना ही नहीं है। इवन ये जो लाइट आप जब देख रहे हो, मैं इधर अगर आप गौर से देखोगे तो मैं आंखें बंद कर ले रहा हूं आपकी तरफ देखते हुए, क्योंकि सामने से मेरे लाइट पड़ रही है और वो इफेक्ट करती है काफी। तो राष्ट्रीय एकल खिड़की प्रणाली एक डिजिटल निवेशक मंच है, यानी कि आप इसके जरिए निवेश कर सकते हैं। जम्मू कश्मीर को वर्तमान समय में उपराज्यपाल कौन है? मनोज कुमार सिन्हा है। चौरानवे एनुअल एकेडमी अवार्ड के लिए भारत की किस फिल्म को बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फीचर कैटेगरी में भेजा गया है? तो बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फीचर कैटेगरी में गई है राइटिंग विद फायर।
चौरानवे एकेडमी अवार्ड यानी ऑस्कर की बात हो रही है। राइटिंग विद फायर एक डॉक्यूमेंट्री है, एक महिला दलित पत्र दलित महिला पत्रकार की कहानी है। वो अपना मोबाइल लेके पूरा शूटिंग वूटिंग करती रहती है और बाकायदा जानकारी वगैरह अखबार चलाती है, उसके ऊपर ये कहानी है राइटिंग विद फायर। इसको भारत की तरफ से डॉक्यूमेंट्री के लिए भेजा गया है और काफी सारे, मतलब ये बड़ी बात होती है कि कोई फिल्म डॉक्यूमेंट्री के लिए नॉमिनेट हो जाए, भारत की तरफ से आधिकारिक एंट्री गई है। तो चौरानवे एनुअल एकेडमी अवार्ड में 27 मार्च 2022 को आयोजित किए जाएंगे। इसमें राइटिंग विद फायर का निर्माण निर्देशन रिंटू थॉमस और सुस्मिता घोष ने किया है, इसको जरूर याद रखिएगा, राइटिंग विद फायर, ठीक है। जय भीम के बारे में भी बात हो रही थी, बट जय भीम को पेड प्रमोशन के तहत भेजना पड़ेगा, मुझे ऐसा लग रहा है, उसके बारे में कोई ऐसा जानकारी नहीं है। अगर हम बात करें अभी हाल ही में जो फिल्म पुरस्कारों की घोषणा हुई है वो है golden globe. Seventy ninth golden globe घोषित कर दिए गए थे। बेस्ट फिल्म का कैटेगरी का अवार्ड गया था द पावर ऑफ डॉग को, बेस्ट एक्टर का अवार्ड गया था विल स्मिथ को, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड गया था निकोल किडमैन को। तीन याद रखिए, seventy nine golden globe, best film का अवार्ड गया the power of the dog को। और ऐसा माना जा रहा है कि ये फिल्म या तो ये या तो बेलफास्ट, ये आपकी दो फिल्में ऐसी हैं जो आपकी ले जाएंगी ऑस्कर इस बार का। तो विल स्मिथ को एक्टर इन ड्रामा दिया गया है और निकोल किडमैन को एक्ट्रेस का, बेस्ट एक्ट्रेस का पुरस्कार दिया गया है। तो ये गोल्डन ग्लोब के बारे में मैंने आपको बताया। ISRO PSLV C fifty two rocket से एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह कब लॉन्च करने वाला है? तो कई लोगों के लिए दिन बढ़िया होगा, है ना, आजकल तो ऐसा ही दिन चल रहे हैं। चौदह फरवरी 2022 को इसरो इस साल का पहला मिशन जो है वो लॉन्च करने वाला है। और इसरो पहला मिशन कौन सा लॉन्च करेगा? एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह को लॉन्च करने वाला है। अभी आपको याद होगा स्पेस एक्स ने क्या किया है, स्पेस एक्स एलन मस्क की कंपनी ना, उन्होंने 49 स्टारलिंक उपग्रह लॉन्च किए थे। इससे पहले उन्होंने कॉस्मो कॉस्मो मीड कॉस्मोमेड एक्स करके एक इटली का उपग्रह था, उसे लॉन्च किया था। एक चर्चा में थी N R O L eighty seven, ये यूएस का एक स्पाई सैटेलाइट है, यानी कि जासूसी सैटेलाइट है, जिसके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। ये भी स्पेस एक्स ने ही लॉन्च किया था। तो 14 फरवरी 2022 को इसरो ने कहा कि हम अपना अब एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह E O S zero four launch करने वाले हैं। इसके अलावा इससे पहले उन्होंने घोषणा की थी कि अगस्त 2022 में हम इस बार अपना चंद्रयान 3 भी लॉन्च करेंगे। क्या लॉन्च करेंगे? चंद्रयान 3 भी हम अपना लॉन्च करेंगे। इसके अलावा आदित्य एल वन मिशन जो हमारा सूर्य पे जाएगा वो भी हम जो है वो 2022 में ही लॉन्च करने वाले हैं। तो इसरो का पहला मिशन कब लॉन्च होने वाला है? 14 फरवरी 2022 को, ठीक है। PSLV C five two ISRO का 2022 का पहला लॉन्च अभियान 14 फरवरी के लिए निर्धारित किया गया है, जिसमें PSLV C fifty two rocket से एक पृथ्वी अवलोकन उपग्रह लॉन्च किया जाएगा और ये श्री हरिकोटा से लॉन्च किया जाएगा। पहला आईआईएसटी के विद्यार्थियों द्वारा बनाया गया स्पायर सैटेलाइट 1 और दूसरा भारत भूटान का संयुक्त उत्पाद आई टू बी है। तो यहाँ पर दो छोटे-छोटे सैटेलाइट भी जो हैं वो यहाँ पर जाने वाले हैं, एक भारत भूटान का सैटेलाइट भी है।
किस आईआईटी द्वारा समुद्र के पानी को पीने योग्य बनाने के लिए एक विधि विकसित की गई है? तो ये आईआईटी गांधीनगर में विकसित किया गया है। आईआईटी गांधीनगर ने ग्रेफाइट के मॉलिक्यूल में थोड़ा सा परिवर्तन कर दिया ताकि वो पानी में ना घुरे और उसे पानी को छानने की विधि डेवलप की जा रही है। तो ये कहां पर डेवलप की गई है? आईआईटी गांधीनगर में। और अगर भविष्य में ऐसा हुआ तो हो सकता है हम समुद्र का पानी पी भी पाएंगे। तो आईआईटी गांधीनगर की एक टीम ने कम लागत और पर्यावरण के अनुकूल विलवणीकरण तकनीक विकसित की है, यानी कि वाटर डिसैलिनेशन टेक्निक विकसित की है, जिसमें से पानी में जो लवण की मात्रा होती है या जो नमक होता है उसको वहां से हटाने की बात की गई है। ये प्रोफेसर गोपीनाथन कलों के नेतृत्व में किया गया है। कहां पर किया गया? आईआईटी गांधीनगर में। कौन सा देश सेल्सफोर्स वैश्विक डिजिटल कौशल सूचकांक 2022 में शीर्ष पर आया है? ये कौन सा होता है सर? एक्चुअल में होता है वैश्विक डिजिटल कौशल, यानी कि कुछ लोग खुद ही अंदर ही अंदर अपने आप ही कुछ डिजिटल कौशल विकसित कर लेते हैं। जैसे आप में से कई लोग शायद कहीं भी, भी कंप्यूटर चलाना नहीं सीखे होंगे या किसी ने उनको, उनको कंप्यूटर चलाना नहीं सिखाया होगा, लेकिन वो क्या करते होंगे, वो खुद ही सीख गए होंगे पीपीटी चलाना या वर्ड चलाना, वो खुद ही सीख गए होंगे। तो इसे कहा जाता है खुद से डेवलप होना। तो इस मामले में भारत जो है वो पहले नंबर पर है, यानी कि भारत में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कहीं पर भी कहीं नहीं, जाते नहीं है, लेकिन फिर भी कई सारे कौशल उन्होंने अपने अंदर डेवलप किए हैं। इस मामले में भारत जो है वो पहले नंबर पर आया है। तो ग्राहक संबंध प्रबंधन के अग्रणी कंपनी सेल्सफोर्स ने वैश्विक डिजिटल कौशल सूचकांक 2022 जारी किया है, जिसमें 100 में से छियासठ के स्कोर के साथ सेल्सफोर्स वैश्विक डिजिटल कौशल सूचकांक में भारत शीर्ष पर है। ब्राजील और थाईलैंड क्रमशः 53 और 48 के साथ दूसरे या तीसरे स्थान पर है। उन्नीस देशों के 23,500 से अधिक श्रमिकों पर यह सर्वेक्षण किया गया था। महाभारत में भीम का किरदार निभाने वाले किस अभिनेता का भी हाल ही में निधन हो गया? तो प्रवीण कुमार सोबती। ये केवल अभिनेता ही नहीं थे, इन्होंने एशियन गेम्स में पदक भी जीते हैं। ये हैमर थ्रो भी करते थे और डिस्कस थ्रो भी करते थे। तो हाल फिलहाल अभी इनका हाल ही में निधन हो गया है। बी आर चोपड़ा के पौराणिक सीरियल महाभारत में भीम का किरदार निभाने वाले अभिनेता प्रवीण कुमार सोबती का निधन हो गया। वो चौहत्तर साल के थे। वह बीएसएफ के पूर्व सैनिक थे और उन्होंने उन्नीस सौ छियासठ और सत्तर में भारत के लिए एशियाई खेलों में दो स्वर्ण सहित चार पदक जीते। वह उन्नीस सौ छियासठ में राष्ट्रमंडल खेलों में भारत के पहले हैमर थ्रो रजत पदक विजेता भी थे। उन्नीस सौ छियासठ के राष्ट्रमंडल खेलों में पहले रजत पदक विजेता भी थे हैमर थ्रो में। तो महाभारत में भीम का किरदार उन्होंने निभाया, देखा होगा आप लोगों ने। अब बारी है आज के वन लाइनर की। 2022 के लिए सुरक्षित इंटरनेट से दिवस कब मनाया गया? 8 फरवरी को। भारत के राष्ट्रपति ने रेलवे सुरक्षा बल के कितने कर्मियों को जीवन रक्षा पदक पुरस्कार से सम्मानित करने की मंजूरी दी है? 7 लोगों को। रेलवे सुरक्षा बल ने मानव तस्करी को रोकने के लिए किस ऑपरेशन की शुरुआत की है? वह है ऑपरेशन 8। हाल ही में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र का नया निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? Doctor S Unnikrishnan Nair. Bloomberg billionaires index के मुताबिक, नवीनतम इंडेक्स के मुताबिक एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? गौतम अडानी। किस राज्य ने पचास हजार छात्रों के लिए एक आत्मरक्षा कार्यक्रम, प्रशिक्षण कार्यक्रम Obavva art of self defence शुरू किया है? कर्नाटक। हाल ही में जारी इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज्यादा पत्रकार हमले किस राज्य में हुए हैं? जम्मू कश्मीर में। इंडिया टेलीकॉम एक विशेष अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एक्सपो का एक्सपो का उद्घाटन किसने किया? अश्विनी वैष्णव।
हेमीडेक्टाइल्स ईसाई नाम की प्रजाति ये किस जानवर की है या किस जंतु की है? ये छिपकली की है। और दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे कहां पर खोला गया है? गुलमर्ग में। राष्ट्रीय एकल खिड़की प्रणाली के साथ जुड़ने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश बना जम्मू कश्मीर। चौरानवे एनुअल एकेडमी अवार्ड के लिए भारत की तरफ से कौन गई है? Writing with fire documentary category में। ISRO PSLV C fifty two rocket से पृथ्वी अवलोकन उपग्रह कब लॉन्च करेगा? चौदह फरवरी को। और आईआईटी गांधीनगर ने विकसित किया है डीसेलिनाइजेशन प्रोसेस। कौन सा देश सेल्फ फोर वैश्विक डिजिटल कौशल सूचकांक में शीर्ष पर है? वो है भारत। और महाभारत में भीम का किरदार निभाने में किस अभिनेता का भी हाल ही में निधन हो गया? उनका नाम है प्रवीण कुमार सोबती। कल हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था कि भारत में सबसे लंबा समुद्र तट कौन सा है? तो भारत में सबसे लंबा समुद्र तट जो है वो मरीना बीच है। कई लोगों ने बहुत सारे आंसर किए। The longest sea beach in India is Marina Beach. Thank you Diksha and the Serene Walker. Marina is a natural urban sandy beach along the Coromandel coast of the Bay of Bengal. So the correct answer is option C. Very good. Marina Beach located in Chennai, Tamil Nadu, the longest beach in India and is the second longest beach in the world. The beach is 13 kilometer. यहां पर बात करें the Serene Walker, longest beach Marina Beach 13 kilometre, Chennai Tamil Nadu. Second longest Colva beach 2.5 Goa. आज का प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी भारत की पहली तेल रिफाइनरी है? ये आज आपको कमेंट में लिख के बताना है। थोड़ा सा Current Affairs छोटा रहा बट न्यूज सारी कवर थी और आई थिंक जैसे ही मैं थोड़ा सा और बेटर होता हूँ तो चीज़ें और बेटर होंगी। अभी के लिए इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा अपना।